तो फिर इस सिचुएशन में अवेकन कम्युनिटी के लोगों में अगर यूनिटी नहीं रहेगा तो फिर हम युद्ध कैसे जीत सकते हैं? और अवेकन कम्युनिटी के लोगों में अभी वर्तमान में वही हो रहा है जो पहले भी इंप्लीमेंट किया गया था, डिवाइड एंड रूल पॉलिसी।
बहुत सारे
वो लोग इसी चीज को इंप्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं।
महाभारत में अगर हम
देखेंगे वही सेम चीज हो रहा था जो आज के समय में हो रहा है, बस एक अलग फॉर्म में।
यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारतम् अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे।
जय श्री नारायण दोस्तों, तो आज फिर हमारे साथ है सप्तऋषि श्री सनातन राज चैनल से। आप लोग जानते ही होंगे, पहले हमने एक पूरा सीरीज किया इनके साथ, और आज हम लोग एक बहुत अलग और बहुत जरूरी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। आजकल आप लोगों ने देखा होगा कि, अ, यूट्यूब पे और, और भी कई सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कई सारे अवेकन लोग हैं या फिर अवेकन कम्युनिटी बोल सकते हैं, पर इनमें कहीं ना कहीं एक यूनिटी की कमी नजर आती है। कई सारे लोग कमेंट भी करते हैं, तो आखिर इसका रीजन क्या है और इसका सॉल्यूशन क्या है, तो वही हम उसी पे चर्चा करने वाले हैं। तो सप्तऋषि जी से जानते हैं इस बारे में पहले।
तो मुरुगन जी, बात हो रहा है यहाँ पे यूनिटी का। अवेकन कम्युनिटी अभी वर्तमान में जो बुराई के खिलाफ खड़ा हुआ है और अपने लेवल पे अलग-अलग तरीके से अवेकनिंग करवा रहा है, दुनिया को इस डिसेप्शन से बचाने की कोशिश कर रहा है और जो लाइट का शासन है उसको लाने की कोशिश कर रहा है, ठीक डार्क फोर्सेस के ऑपोजिट में जो डार्क या फिर इविल का रोल लाने की कोशिश कर रहे हैं। और जो अवेकन कम्युनिटी के सारे के सारे लोग हैं, वो चाहे खुद कितना भी ज्ञानी हो या फिर स्पिरिचुअली इवॉल्व हो या फिर कितना भी काबिल हो, हम सभी को ये समझना पड़ेगा कि बिना एकत्रित हुए हम अकेले कभी भी ये युद्ध नहीं जीत सकते हैं उनके खिलाफ जो पूरा मानवता को कंट्रोल करना चाहते हैं और पूरे धरती पे इविल का रोल लाना चाहते हैं, डार्कनेस लाना चाहते हैं, कंट्रोल करना चाहते हैं। और अवेकन कम्युनिटी के मैक्सिमम लोगों में आप एक चीज तो देखेंगे कि लोगों में बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन और ज्ञान भरा पड़ा है। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो बहुत ही ज्यादा स्पिरिचुअली इवॉल्व्ड है, बहुत सारे स्पिरिचुअल इवॉल्व्ड पीपल्स यूट्यूब में आके लोगों को अवेकन कर रहे हैं। लेकिन अभी वर्तमान जो समय है उसमें हमें ज्ञानी से भी ज्यादा मैच्योर बनना पड़ेगा। अब मैच्योर कहने का मेरा मतलब इसी से है कि हमें ये समझना पड़ेगा कि अभी वर्तमान में जो धर्म और अधर्म का युद्ध चल रहा है, डार्क और लाइट के बीच युद्ध चल रहा है, इस युद्ध में हम सारे के सारे अवेकेंड लोग जो है, जिनका एक ही मकसद है, वो सब एकत्रित ना होके, यूनाइट ना होके हम इस लड़ाई को उनके खिलाफ नहीं जीत सकते हैं, कभी भी नहीं जीत सकते हैं, हम चाहे अकेले कितना भी ज्यादा काबिल हो। और इसी बात को दिमाग में रख के हमें ये भी समझना होगा कि जितने भी अवेकेंड कम्युनिटी के लोग हैं उनमें डिफरेंसेस होंगे ही। आप एक चीज देखे होंगे कि अभी वर्तमान में अवेकेंड कम्युनिटी जो है वो बिखरा हुआ है एक तरीके से, स्क्रैम्बल्ड है एकदम, मतलब उतना ज्यादा यूनिटी नहीं है। फिर भी हम कह सकते हैं कि मतलब जो यूनिटी एक्सपेक्टेड है, मतलब, अ, नेसेसरी है, रिक्वायर्ड है इनके खिलाफ लड़ने के लिए, वो यूनिटी का एक परसेंट भी अभी वर्तमान में है नहीं, हम ये कह सकते हैं। एक तरफ तो अनअवेकेंड लोग अनजाने में इनका साथ दे रहे हैं जो डार्क फोर्सेस है, तो फिर इस सिचुएशन में अवेकेंड कम्युनिटी के लोगों में अगर यूनिटी नहीं रहेगा तो फिर हम युद्ध कैसे जीत सकते हैं। और अवेकेंड कम्युनिटी के लोगों में अभी वर्तमान में वही हो रहा है, बहुत सारे लोगों के अलग-अलग डिफरेंसेस है, विचार है, ओपिनियंस है, थॉट्स है, और उसकी वजह से ये लोग एकत्रित नहीं हो पा रहे, एक दूसरे को गलत समझ बैठ रहे हैं, मतलब कि नहीं इसका तो थॉट अलग है, मैं इसको सपोर्ट नहीं करता हूँ। लेकिन एक चीज हमें मैच्योर होकर अभी ये समझना पड़ेगा कि डिफरेंसेस होने के बाद भी हम सभी का मकसद एक है, हम सभी का मकसद एक है और दुश्मन भी हम सभी का एक ही है।
हम्म,
और मैच्योर तरीके से हमें ये भी समझना पड़ेगा कि प्रकृति ने ऐसा कभी बनाया ही नहीं कि हर एक इंसान सेम हो। प्रकृति ने अलग-अलग इंसान को अलग-अलग बनाया है ताकि हम सभी से सीख सके। अगर हम सभी सेम होते तो फिर हम क्या ही सीखते एक दूसरे से। तो फिर थॉट डिफरेंसेस होना बहुत ही आम बात है, इसमें किसी का भी दोष नहीं है। कभी-कभी थॉट डिफरेंसेस होने के वजह से दो इंसान के बीच, एक ग्रुप के बीच, दूसरे ग्रुप के बीच टकराव होते हैं, ये जाहिर सी बात है। लेकिन अभी जो टाइम चल रहा है इसमें अगर हम इन सब चीजों में फंस के खुद के बीच ही झगड़ के यूनिटी खराब कर देंगे तो फिर ये जो ऊपर बैठे इविल फोर्सेस है ये बहुत ही इजीली जीत जाएंगे। और वो लोग भी यही चाहते हैं कि जो अवेकेंड कम्युनिटी के लोग हैं वो कभी भी एकत्रित ना हो, वो कभी भी यूनाइट ना हो, क्योंकि वो उसी दिन को सबसे ज्यादा डरते हैं जिस दिन अवेकेंड कम्युनिटी के सारे के सारे लोग यूनाइट हो जाएंगे इनके खिलाफ, क्योंकि हम संख्या में बहुत ज्यादा है और इनका पावर हमारे तुलना में, मतलब लोगों की तुलना में, पीपल्स के तुलना में कुछ भी नहीं है। ये लोग संख्या में बहुत ही कम है और लोग अपना ताकत खो, मतलब भूल चुके हैं अभी वर्तमान में। यही रीजन है कि ये जो इविल फोर्सेस है वो अपने बचाव के लिए, मतलब वो दिन ना आए जिस दिन अवेकेंड कम्युनिटी के सारे के सारे लोग एक हो जाए, उस चीज को रोकने के लिए ये लोग भी चाह रहे हैं कि वही अंग्रेजों जैसा जो पहले भी इंप्लीमेंट किया गया था डिवाइड एंड रूल पॉलिसी, वो लोग इसी चीज को इंप्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं कि अवेकेंड कम्युनिटी में भी जो है मतलब डिफरेंसेस ये वो इस सब के चक्कर में मतलब टकराव हो जाए और कभी भी ये लोग यूनाइट ना हो पाए। तो मुरुगन जी, अगर हम ये समझना चाहते हैं कि वर्तमान में अवेकेंड कम्युनिटी के लोगों में यूनिटी का क्या इम्पोर्टेंस है, यूनाइट होने का अभी जल्द से जल्द कितना ज़्यादा ज़रूरी है, तो इस चीज़ का इम्पोर्टेंस समझने के लिए हमें इतिहास में थोड़ा नज़र डालना पड़ेगा।
इतिहास में ठीक-ठीक तभी उन सब सिचुएशंस में, उन सब युद्ध में जहाँ पे ठीक आज के ही तरह ऐसे ही धर्म और अधर्म के बीच युद्ध छिड़ा हुआ था। जैसे कि हम महाभारत की उदाहरण ले सकते हैं। महाभारत में भी आपने देखा होगा जो पांडव पक्ष था या फिर जो सही के साइड में था और कौरव साइड जो इविल के साइड में था, वो इविल के साइड में जो पांडव पक्ष खड़ा होना चाहते थे, उनमें भी बहुत सारे डिफरेंसेस थे। अब पांडव पक्ष से मैं सिर्फ पांच भाई पांडव की बात नहीं कर रहा हूँ, पांडव पक्ष से मेरा मतलब है जो धर्म के साइड में उस टाइम में सारे के सारे लोग थे, उनमें भी बहुत सारे डिफरेंसेस थे। लेकिन कृष्णा ने क्या किया, मतलब कृष्णा से मेरा मतलब वही है कि उस टाइम के सही लोगों के जो ग्रुप थे उसका एक लीडर, तो उस लीडर ने क्या किया था, जो कृष्णा है उसने सबसे पहले पांडव पक्ष के जितने भी लोग हैं या फिर धर्म के साइड में जितने भी लोग हैं उसको एकत्रित किया था युद्ध करने से पहले, और उसके बाद ही उसने युद्ध किया था।
हम्म।
ठीक इसी तरीके से अगर हम उसके पहले की धर्म अधर्म के युद्ध में नजर डालेंगे, that is मैं रामायण की बात कर रहा हूँ, रामायण में भी वही हुआ था। अवतार ने भी उस टाइम में अधर्म के खिलाफ सारे के सारे जो बानर सेना थे, ये थे वो थे, सबको एकत्रित किया था जो धर्म के साइड में या फिर सही के साइड में थे। और राम भी वही सही के साइड में जितने भी लोग थे उनका एक लीडर था वो, और उस लीडर ने वही किया था, मतलब राम ने वही किया था जो रावण है या फिर इविल फोर्स है उसके साथ लड़ने से पहले सबसे पहले तो वो जो लाइट के साइड में लोग थे उनको एकत्रित किया था और उसके बाद ही उसने युद्ध किया था। तो फिर लीडर से मेरा मतलब वो नहीं है जो डोमिनेट करता है, बल्कि लीडर वो होता है जो सारे के सारे लोगों को एकत्रित करते हैं, यूनाइट करते हैं और इंस्पायर करते हैं सही का साइड लेने के लिए। तो अभी जो वर्तमान में समय चल रहा है इसके बारे में हर एक धर्म ग्रंथ में ये वर्णित है कि एक इसी टाइम में जो सही के साइड में लोग हैं जो अधर्म के खिलाफ एकजुट होने की कोशिश कर रहे हैं और अधर्म के खिलाफ लड़ने की कोशिश कर रहे हैं, उनका एक लीडर इसी टाइम में फिर से आएगा दुनिया के सामने। और ये लीडर को हिंदुइज्म में कल्कि के नाम से जाना गया है, आप बुद्धिज्म में देखेंगे तो मैत्रेय बुद्धा या फिर फ्यूचर बुद्धा के नाम से जाना गया है, इस्लाम में इमाम मेहदी के नाम से जाना गया है, और क्रिश्चियनिटी में बाइबल में जीसस सेकंड कमिंग के नाम से जाना गया है। तो ये सिर्फ धर्म ग्रंथों में ही नहीं, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज के समय में जो एक स्पिरिचुअलिटी का लहर आया है, एक जो स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो रहा है बहुत सारे लोगों में, मॉडर्न स्पिरिचुअलिटी के टर्म्स में अगर हम देखेंगे तो मॉडर्न स्पिरिचुअलिस्ट भी ये मानते हैं अभी वर्तमान में कि अवेकन कम्युनिटी जो है, जो डार्क फोर्सेस के अगेंस्ट लड़ रहे हैं, तो उस अवेकन कम्युनिटी का एक लीडर ऑलरेडी आ चुका है और वो लीडर जल्दी सामने आएगा। और वो लीडर सबसे पहले मुझे लगता है कि वही करेगा जो राम एक टाइम पे कर रहा था और कृष्ण एक टाइम पे कर रहा था। That is वो लीडर सारे के सारे अवेकन लोगों को अभी वर्तमान में सबसे पहले तो यूनाइट करेगा और उसके भी उस, उसके बाद ही अधर्म के खिलाफ जो भी स्टेप लेना होगा उसको वो लेगा।
जो भी स्टेप लेना होगा उसका वो लेगा। तो ये जो लीडर है कल्कि या फिर इमाम मेहदी या फिर जो भी अलग-अलग धर्म में अलग-अलग नाम से बताया जा रहा था, वो और कोई नहीं है, आप भी जानते हैं, वो सेम लीडर ही है जो पहले भी यही चीज कर रहा था। मतलब वही कृष्ण है और वही राम है, मतलब सेम सोल है, वो बार-बार अलग-अलग रूप में आते हैं और जो धर्म के स-, धर्म के साइड में है या फिर लाइट के साइड में है, उन सभी लोगों को एकत्रित करते हैं और फिर अधर्म को हराने की कोशिश करते हैं और बार-बार वो ह-, और हर बार वो सक्सेसफुल होता है, क्योंकि धर्म कभी भी नहीं हारता है, ये आपको पता है। धर्म जो है ये नेचर के खुद के लॉज है, कॉस्मिक ऑर्डर है और ये कभी भी नहीं झुक सकता किसी के भी, किसी के भी इन्फ्लुएंस में आके। तो
तो जैसा कि सप्तऋषि जी ने बताया, ये चीज मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो भी कल्कि होगा, जैसे कि कल्कि की पहचान बता रहे हैं एक तरह से, अगर आप देखेंगे तो एक लीडर होगा जो कि सबको यूनाइट करेगा। तो ये कोई ऐसा नहीं है कि माथे पे सर होगा तो कल्कि हो जाएगा, कल्कि अपने गुणों से पहचाना जाएगा और वही गुण ये होने वाला है लीडिंग, जो आप समझ सकते हैं जितने भी अलग-अलग बिखरे लोग हैं उनको एक साथ करके आप बुराई के सामने युद्ध लड़ना, यही कल्कि का गुण होने वाला है और इसी से आप पहचान सकते हैं कि कौन है रियल कल्कि।